नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, एक कंफ्यूजन solar पैनल लगाने में हमेशा देखने को मिलता है कि आपके पास कुछ छोटे पैनल होते हैं, कुछ बड़े पैनल्स होते हैं। ऐसे में क्या हम सभी solar panels को एक साथ जोड़ सकते हैं या नहीं जोड़ सकते? आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी 100 परसेंट जो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में पूरा डिटेल के साथ बताऊंगा। हर एक पॉइंट समझाने वाला हूं कि मान लीजिए आपके पास 100 वाट का, 250 वाट का, 350 वाट का, 550 या 575 वाट तक के solar पैनल हैं, तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के solar पैनल आप कब जोड़ सकते हैं और कब आप इनको नहीं जोड़ सकते हैं, इसकी क्या कंडीशंस देखने को मिलती हैं। तो आज का ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा तो सारे डाउट, सारे कंफ्यूजन मैं क्लियर आउट कर देने वाला हूँ। और इसके बाद कुछ ऐसी जो गलत इन्फॉर्मेशन भी डिलीवर कर देते हैं लोग पैनल जोड़ने के माध्यम से, तो वो इन्फॉर्मेशन भी बताऊंगा कि ऐसा आपको कभी नहीं करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो 100% पसंद आएगा, ये मेरी गारंटी है, तो बिना लाइक किए हुए मत जाइएगा। तो एक एक करके पूरा पॉइंट टू पॉइंट हर एक चीज़ समझते हुए चलते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर हम लोग बात करें सबसे पहले नंबर एक पॉइंट की कि हम पैनल को कब जोड़ सकते हैं, तो हमारे पास जो solar panels के टाइप्स आते हैं आज की डेट में, वो solar पैनल के दो टाइप आपको देखने को मिलते हैं, two type, and I am not talking about the technology, I am talking about the volt. Number एक आता है हमारा 12 वोल्ट का solar पैनल और दूसरा आता है 24 वोल्ट का solar पैनल। और ये जो कॉन्सेप्ट का ओरिजिन था ये इस वजह से हुआ था कि पहले जो हम लोग यूज करते थे वो पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी के इन्वर्टर यूज करते थे और यहाँ पर हमें 12 वोल्ट के पैनल लगाने पड़ते थे। और क्यों, उसका रीजन था कि वीओसी मैटर करती है हमेशा जब हम कोई भी solar पैनल को इन्वर्टर में कनेक्ट करते हैं। तो दो टाइप के हमारे पास solar पैनल होते हैं, एक 12 वोल्ट का होता है और एक 24 वोल्ट का होता है। ऐसे में अगर हम देखेंगे तो 12 वोल्ट के अंतर्गत जो हमारे solar पैनल आते हैं वो मैक्स टू मैक्स 250 वाट तक के हमें solar पैनल देखने को मिल जाते हैं। और इससे अगर आपके बड़े solar पैनल हैं तो वो आपके 24 वोल्ट के हो जाते हैं। और ये तो हो गया पहला जो डिफरेंस है solar पैनल का। दूसरा जो डिफरेंस मेन आता है वो आता है टेक्नोलॉजी का। अब टेक्नोलॉजी का क्या है, टेक्नोलॉजी का एक तो हमारा पॉलीक्रिस्टलाइन solar पैनल आता है और दूसरा आता है मोनो टेक्नोलॉजी कह सकते हैं। इसके अंदर mono PERC, mono PERC half cut, bifacial, TOPCon, N type, ये सारे पैनल आ जाते हैं। तो ऐसे में अगर हमें डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ के पैनल जोड़ने हैं तो उस सिचुएशन में भी हमें थोड़ी सी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। And third point is that, and तीसरा पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि डिफरेंट डिफरेंट वाट्स अगर हैं तो हम किस कंडीशन में जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों एक एक करके हर एक चीज़ समझते हैं। तो जो हमारा पहला था कि 12 वोल्ट का जो solar पैनल है और 24 वोल्ट का solar पैनल है, तो क्या हम उसको जोड़ सकते हैं या नहीं जोड़ सकते? तो दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर है, आप जी नहीं जोड़ सकते हैं। अगर आप 12 वोल्ट, जैसे मान लीजिए आप 100 वाट का और 550 वाट का पैनल जोड़ना चाहें या 330 वाट का पैनल जोड़ना चाहें, तो क्या ऐसे में हम जोड़ सकते हैं? तो ऐसे में नहीं जोड़ सकते। क्यों नहीं जोड़ सकते? क्योंकि इनकी जो वीओसी है उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हाई डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो 100 वाट का solar पैनल है उसके अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 22 या मैक्स टू मैक्स 25 वीओसी देखने को मिलेगी। और वहीं अगर हम 330 वाट की बात करें तो यहाँ पर आपको 45 से लेकर 48 तक वीओसी देखने को मिलेगी। तो जिन पैनल्स की वीओसी डिफरेंट है उन पैनल्स को आप कभी मत जोड़ें। हाँ, एक कंडीशन हो सकती है कि अगर आपके पास नंबर ऑफ 12 वोल्ट्स के पैनल्स हैं, अब जैसे मान लीजिए हमारे पास 100 वाट, 250 वाट, 200 वाट, यहाँ पे लिख लेते हैं, चलिए 100 वाट का है, 200 वाट का है, 250 वाट का है, और ये तीनों 12 वोल्ट के solar पैनल हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम इन पैनल्स तीनों को जोड़ सकते हैं। पर यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो पैनल जोड़ने की टेक्निक्स होती हैं वो दो टेक्निक्स होती हैं, या तो हम पैनल को सीरीज़ में जोड़ते हैं या पैनल्स को पैरेलल में जोड़ते हैं। तो ऐसे में अगर आपको डिफरेंट डिफरेंट वाट के पैनल जोड़ने हैं जिनकी वीओसी अप्रॉक्सीमेटली सेम है, या 12 वोल्ट के बोलें तो उनकी सारी की वीओसी सेम है, तो इन सभी पैनल्स को आपको यहाँ पर पैरेलली कनेक्ट कराना है। अब पैरेलल कनेक्ट कराने का मतलब क्या हुआ कि plus plus and plus, minus minus and minus, plus को प्लस में जोड़ दें, माइनस को माइनस में जोड़ दें, और अपने जो इन्वर्टर है उसकी देख लें कितने वाट सपोर्ट करता है, तो आप इसको जोड़ सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। एक तरीका और लोग बताते हैं कि इसको आप अगर कहें तो सीरीज़ में कर सकते हैं, और ये यहाँ पर सीरीज़ करना बिल्कुल गलत है, क्योंकि दोस्तों जब हम लोग डिफरेंट डिफरेंट वाट के पैनल्स को सीरीज़ में करते हैं, सीरीज़ कनेक्शन क्या हुआ, इसका मैंने प्लस को माइनस, इसको plus minus plus minus plus minus, तो आखिरी में हमारे पास एक पॉजिटिव टर्मिनल बने बचेगा, एक हमारे पास निगेटिव टर्मिनल बनेगा, ये सीरीज़ है। तो ऐसे में दिक्कत क्या आ जाती है कि जो हमारा सबसे लोवेस्ट पावर का या सबसे लोवेस्ट वाट का पैनल है, उस पैनल के बराबर आउटपुट हमारे बड़े पैनल देने का काम करते हैं। तो अगर 100 वाट का पैनल हमने 250 और 200 वाट के साथ जोड़ा है तो तीनों पैनल हमारे जो आउटपुट देंगे वो 100 वाट के अकॉर्डिंग देंगे, तो नंबर ऑफ टोटल हमारा यहाँ पर 300 वाट होगा जाके। समझ रहे हैं ना कि हमें 200, 400 और 500, 550 होना चाहिए एग्जैक्टली, पर जब हम इनको सीरीज जोड़ देंगे तो ये पैनल सिर्फ हमारे 300 वाट के तरीके काम करेंगे। पर जब हम इनको सीरीज़ में ना जोड़कर पैरेलल में जोड़ेंगे तब ये पैनल हमारे 550 वाट का काम करेंगे जाके। हाँ, थोड़ा बहुत आपको प्लस माइनस देखने को मिल सकता है, क्योंकि जब डिफरेंट वाट के पैनल हम लोग जोड़ते हैं तो वहाँ पर थोड़े से कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। बट आपका सबसे बेस्ट तरीका है कि आपको जब कुछ भी ना समझ में आए, देखिए मैं आपको एकदम सिंपल फंडा बता देता हूँ, क्योंकि आप लोग कोई मतलब solar का आपका इंस्टॉलेशन का काम नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा वैसा टेक्निकल वे पे जाना नहीं है, तो बस आप एक चीज़ समझिएगा कि नंबर एक कि आपको सेम वीओसी वाले पैनल आपस में कनेक्ट कर सकते हैं ये बिल्कुल सही है। सेकेंड थिंग इज़ that अगर डिफरेंट डिफरेंट वाट्स के पैनल हैं तो इनको आपको पैरेलली कनेक्ट करना है, जहाँ पर आपको जो total number of wattage panel का होगा जाके वो आपको मिलेगा जाके। अगर आप सीरीज़ कनेक्ट करते हैं तो आपके वहाँ पर वाटेज के लॉसेस देखने को मिलेंगे। ये तो बात हो गई ट्वेल्व वोल्ट की, और सेम यही चीज़ होगी आपकी ट्वेंटी फोर वोल्ट के अंतर्गत, क्योंकि जहाँ पर वीओसी हाई है वहाँ पर आप ऐसा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब ये तो हो गई छोटे पैनल्स की बात। अब बात करते हैं थोड़े बड़े पैनल्स की। अब मान लीजिए हमारे पास 330 वाट के पैनल पड़े हुए हैं, कुछ हमने पहले लिए थे 330 वाट के दो पैनल हमारे पास पड़े हुए हैं, अब हमें 550 वाट के पैनल ले लिए। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करें, कुछ हमारे पास ये जैसे 330 के जैसे नंबर ऑफ़ टू पैनल्स हैं और 550 वाट के नंबर ऑफ़ टू पैनल्स हैं, और ये दोनों पैनल्स हमारे होंगे जाके 24 वोल्ट के solar पैनल। तो अब ऐसी कंडीशन में भी अगर हम चाहें तो इनको सीरीज और पैरेलल किसी भी कनेक्शन से जोड़ सकते हैं। पर एक रूल हमेशा याद रखिएगा, एक रूल आपके लिए हमेशा है कि अगर आपको कभी भी डिफरेंट वाट के पैनल्स को कनेक्ट करना हो आपस में, तो इन पैनल्स को कभी भी सीरीज़ ना करें, भले आपकी जो वीओसी है वो 450 हो, 600 हो आपके इन्वर्टर की, या 200 हो या 150 हो। यहाँ पर आप वीओसी मैच कराने के चक्कर में ना पड़ें कि अगर आपने मान लीजिए 330 वाट का एक पैनल जोड़ दिया, मतलब मान लीजिए 330 वाट के दो पैनल जोड़ दिए और उसके बाद 550 वाट और 550 वाट इन तीनों को आपने सीरीज कर दिया, क्योंकि मान लीजिए अगर हमने ट्रांसफार्मरलेस इन्वर्टर लिया है तो 450 वीओसी है, तो ऐसी कंडीशन में हम वीओसी तो क्रैक कर लेंगे पर हमारे वाटेज का लॉसेस ज़रूर देखने को मिलेगा। हाँ, आप एक चीज़ कर सकते हैं कि 330 330 वाट का आप एक सीरीज कर सकते हैं, 550 550 के आप एक सीरीज कर सकते हैं, उसके बाद आप इनको पैरेलल कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको सेम आउटपुट देखने को मिलेगा। तो जो लोग और कुछ लोग ये बताते हैं कि हाँ, जो मिथ की बात है वो बहुत बड़ा मिथ है कि हम पाँच पचास वाट जोड़ दिया, साठ वाट जोड़ दिया, सौ वाट जोड़ दिया, पाँच सौ वाट जोड़ दिया, हमने नंबर ऑफ वाटेज का ध्यान रखा और नंबर ऑफ वीओसी का ध्यान रखा कि मान लीजिए अगर 150 वीओसी हमारी दी गई है तो हम 150 वीओसी के अंतर्गत, तो ये तरीका सबसे वर्स्ट और बिल्कुल गलत तरीका है। ऐसा कोई भी टेक्नीशियन या कोई भी जो solar की जानकारी रखता है, solar का काम करता है, कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं करता है। तो दोस्तों आई थिंक आपको एक चीज़ समझ में आ गई होगी कि बस एक गोल्डन रूल है solar के solar पैनल का कनेक्शन करने का, और वो नियम यही कहता है कि आपको हमेशा डिफरेंट वाट के जो हमारे पैनल्स हैं उन पैनल्स को हमें हमेशा पैरेलल में कनेक्ट करना है, पैरेलल में कनेक्ट करना है और वीओसी का ध्यान रखना है। 12 वोल्ट एंड 24 वोल्ट के solar पैनल आपस में कनेक्ट ना करें। अगर आपको एक्स्ट्रा पड़े हैं पैनल तो आप डिफरेंट इन्वर्टर में यूज़ कर सकते हैं उनको, पर अगर एक साथ यूज़ करेंगे तो आपको 100% लॉस देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इसको कोई भी नहीं बदल सकता, कोई कितना भी टेक्निकल हो, कितना भी होशियार आदमी हो, इन चीज़ों को कनेक्ट आपस में नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हर टेक्नोलॉजी के और हर वीओसी के, हर वाट के अपने अलग-अलग एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज होते हैं। तो आई थिंक आपका जो भी कंफ्यूजन होगा regarding to the panel connection, everything will be sort out in this video and I am tell asking you कि अगर आपको अगर से कोई बताता है तो आप बिल्कुल भी इन चीज़ों पर ध्यान ना दें जो मैंने बताया। आप अगर ऐसा करेंगे तो आप अपना जो सिस्टम है वो बेस्ट तरीके से जोड़ पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ करते हैं आज के इस वीडियो को समाप्त। अगर वीडियो पसंद आया था तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए थे तो बिना सब्सक्राइब किए हुए मत जाइएगा, क्योंकि solar से जुड़ी हुई सिर्फ ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन हम आप तक डिलीवर करने का काम करते हैं।